दोस्तो सीरियल रादा कृष्ण की जोडी से हमें प्यार और जिंदिगी की बहुत से चीज़ें सीखने को मिलती हैं रादा कृष्ण सीरियल की प्रेम कहानी को दिखाने के लिए ही भारत में एक ऐसा शो इन दिनों लोगों के बीच प्रसारित किया जा रहा है दोस्तो जिसमें की राधा कृष्णी के अलोकिक प्रेम को दिखाया गया है दोस्तो आज हम आपको इस शो में अपने अभिनय का प्रदर्शन करने वाले करकारों के रियल लाइफ पार्टनर के बारे में बताने वाले हैं तो आएए जानते हैं कुछ उन लोगों के बारे में नमबर एक पर हैं अर्पित रंका स्टाफ भारत पर प्रसारित होने वाले शो राधा कृष्ण शो में डुष्ट कंस का करदार निभाने वाले अभिनेता अर्पित रंका के रियल लाइफ पार्टनर का नाम निधी सोमानी रंका है जो की दिखने में बहुत ही खुबसूरत नजर आती हैं नमबर दो पर है हर्श वशिष्ट अभिनेता हर्श जो की शो में शिरी दामा का करदार निभा रहे हैं इन्होंने इस शो के अलावा भी कई टीवी शो में नजर आ चुके हैं इनकी रियल लाइफ पत्नी का नाम रितू वशिष्ट है जो की बहुत खुबसूरत नजर आती हैं नमबर तीन पर हैं शिविया पाटनी है रादा का करदार निभाने वाली अभिनेत्री शिविया की बात करें तो शिविया वर्ष 2013 में मिस शिमला भी रह चुकी हैं आपकी जानकारे के लिए बता दें कि शिविया इन दिनों टीवी पर आने वाले सीरियल शकाला का बुम बुम में संजु का करदार निभाने वाले अभिनेता किन्शुक वैद के साथ रिलेशन्शिप में नजर आती हैं ऐसा भी बताया जाता है कि उन दोनों की पहली मुलाकात एक रिष्टा साजे दारिका के से कि बात करें तो वह इस किरदार के लिए पूरी तरह से उप्युक्त हैं मराठी परिवार से संब्ध रखने वाले सुमेद की गर्फ्रेंड का नाम तो निशा शर्म बताया जाता है नंबर पांच पर हैं मलिका सिंग राधा कृष्ण नामक सीरियल से अपने कर्वे की शुर कि कृष्ण का करदार निभाने वाले अभिनेता हिमांशु शूनी के रियाल लाइफ पार्टना की बात करें तो उनकी रियाल लाइफ पार्टना का नाम शीतल बताया जाता है ऐसा भी कहा जाता है कि हिमांशु और शीतल दोनों एक दूसरे से आज से दो साल पहले मिले थे पहले ही मुलाकात में शीदल ने उन्हें प्रबोस किया और हिमाशु ने उनकी प्रबोसल को सुईकार भी कर लिया था नमबर साथ पर हैं रीना कपूर रादा कृष्ण सीरियल में ये शोदा मा का कृदार निभाने वाली अभिनेत्री रीना कपूर उन्होंने अपने करी की शुरुवात डीडी नैशनल पर आने वाले धार्मिक शो गंगा मया से की थी रेना ने सौटवे इंजीनियर करन के साथ शादी राचाई है जो कि इन दिनों नोईडा में काम किया करते हैं तो दोस्तों आपको हमारी नियूस कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं